Hello नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोंटी। स्वागत है आप सभी का Monty'sLifestyle चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर करने वाला हूं जिससे आप लगाओगे तो आपकी स्किन बेहद ही ज़्यादा Glowing होगी, सॉफ्ट होगी, स्मूथ होगी। तो दोस्तों, यह है नारियल का तेल यानी कोकोनट ऑयल, जो कि मैंने एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल लिया है। आप चाहें कोई सा भी ले सकते हो। तो ये दोस्तों आपकी स्किन को सॉफ्ट एंड स्मूथ बनाने का बहुत ही अच्छी तरीके से काम करता है। लेकिन आज मैं इसके साथ एक ऐसी चीज़ मिक्स करके लगाने वाला हूँ ना, और आपको बताने वाला हूँ जिससे आपको 100% रिजल्ट मिलने वाला है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे मुझे इसका लेना है एक चम्मच। जैसे आप लोग देख रहे हो यहाँ पे कोकोनट ऑयल का मैंने यहाँ पे एक चम्मच लिया है। सेम क्वांटिटी में आपको लेना है, जैसे मैं यूज़ करके यहाँ पे बताऊँगा सेम ऐसे इसी प्रोसेस से आपको करना होगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने एक चम्मच कोकोनट ऑयल लिया है, जैसे आप सामने देख पा रहे हैं। ये दोस्तों मेरे पास एक्स्ट्रा वर्जन है, आप चाहें कोई सा भी ब्रांड ले सकते हो जो आपके पास अवेलेबल हो। और दोस्तों सेकंड इंग्रेडिएंट लेना है दोस्तों मुझे यहाँ पे लेमन यानी कि नींबू का रस। नींबू में दोस्तों ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होती है, लैक्टिक एसिड होता है और विटामिन सी से यह भरपूर होता है, जो कि हमारी स्किन को लाइटन कर स्किन को चमकदार बनाने का काम करता है, यानी कि जो सांवले से सांवले रंग को भी ये गोरा करने का काम करता है। यहाँ पे दोस्तों मैंने इसका भी एक चम्मच नींबू का रस लिया है, दोनों को अच्छे से मिक्स कर दूंगा। और जो थर्ड नंबर का जो इंग्रेडिएंट है दोस्तों वो बहुत ही ज़्यादा मतलब इफेक्टिव है, बहुत ही ज़्यादा कमाल का होने वाला है, जो कि आपकी स्किन को लाइटन कर और स्किन को दोस्तों टाइटन करेगा। यहाँ पे दोस्तों मैंने लिया है आलमंड ऑयल यानी कि बादाम का तेल। बादाम का तेल दोस्तों एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो कि आपकी स्किन पे एक नई चमक लाता है, बेजान से बेजान मतलब चेहरे की चमक में जान डाल देता है। और ये बहुत ही अच्छा इंग्रेडिएंट है दोस्तों। तीनों ही नेचुरल हैं, कोई भी इनसे साइड इफेक्ट नहीं होगा आपकी स्किन को और बहुत ही अच्छे से आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों इसको अच्छे से मिक्स करना है कुछ इस तरह से, जैसे मैं आपको यहाँ पे सामने करके दिखा रहा हूँ। और इससे दोस्तों खास बात यह है कि आपकी स्किन एकदम से सॉफ्ट एंड स्मूथ होगी और बहुत ही अच्छे से ग्लो आएगा। तो दोस्तों आप जब सोने को जाते हो तो उससे पहले आपको अपने चेहरे को साफ पानी से वॉश करना है। देन उसके बाद में अपने चेहरे के ऊपर, हाथ पैरों के ऊपर इसको लगा लेना है। जहाँ पे भी आपके चेहरे के दाग धब्बे हैं, कालापन है, उसको भी ये हटाएगा और बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों कोई भी रेमेडी है अगर आप लगातार यूज़ करोगे तभी आपका उसका अच्छा रिजल्ट पाओगे। तो दोस्तों इसको लगाना किस तरह से है, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ ऐसे लगाना है सेम इसी प्रोसेस से। आपको हल्के से दो उंगली से डिप करना है और अपने जहाँ पे भी आपका प्रॉब्लम है वहाँ पे इसे लगाइए, चेहरे पर, नेक पर और बॉडी पर। तो इसे अच्छे से अप्लाई करते हुए लगाना है। ओवरनाइट के लिए लगा करके ऐसे ही मतलब सो जाना है। देन उसके बाद में सुबह मॉर्निंग में वॉश कर लेना है, तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में अच्छी जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, टाटा एंड बाय बाय।